स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल ग्यान बुरुजी में आज मैं आपको बताऊगा कि आप अपनी एज कैसे फाइंड कर सकते हैं आज मैं आपको एक चीक ची अच्छे से से बताऊ है कि SI現在 कि आपकी एज कितने साल किया और कितने देन टू शुरू करते हैं सबसे पहले में आपको बता दूँ कि आपको अपनी जो प्रेजन्ट अज है जो प्रेजेंट डेट जिस डेट से आपको मेजर करनी है वो डेट लिखते हैं जैसे कि हमें करनी है अभी 30 अपरेल 2020 से तो हम इंदर पे लिखेंगे अपरेल का चोथा मिजना होता है और साल है 2020 तो यह इस डेट से हमें अपनी डेट आप बर्त पता करनी है तो पहले इसको उल्टा करके लिखेंगे यह जो यह है पहले आ जाएगा अब मन्त आ जाएगा अब यह देट और अब जो हमारी डेट आप बर्त है वह आई यहां पर जैसे कि इदर पी मेरी डेट आप बर्त है जैसे कि मेरी डेट आप बर्त कुछ भी ले ले लेते हैं यहां पर 10 दिसम्बर तो इसको भी अविवे इसे तरह से लिखेंगे पहले डेट लिखेंगे डेट विखेंगे और मन्त के लिखेंगे और यह के निचे यह लिखेंगे है और मेंस्ताथ हम इसमें से इसको माइनस करना है तो हर تم सब्सक्राव करण आरें तो 20 के रिखक और यहापर दिक्कत होगी 12 कैसे माइनस करें इसके लिए आपको इदर से कुछ लेना पड़ेगप इसमें товकesta कुछ बारा महीने यहां पर लेंगे, चार महीने पहले से हैं, तो अधर पर 12,4 हो गए, हमारे पास 16 महीने, तो यहां पर हो जाएगा, फोर की जगह पर 16, और यह तो अधर की जगह हो जाएगा, एक द्कम कर देंगे, तो ऑचे का 2019, 19 अब इसको माइनस करेंगे सोला में से 12 को माइनस करेंगे तो बच्छेगा चार और यहां पर 9 में से 6 करेंगे तीन बच्छेगा और एक नहीं करा जाएगा और इधर 0-0 तुमें से चुझाएगा तो यह आगई मेरी एज निकल कर मेरी एज होगी 13 साई चार महीं और 20 दिन यह आजाएगा वाई एम और डे इसी तरह से आप लोग किसी की वी एज कैलकुलेट कर सकते हैं इसी तरह से आपको यहां पर ध्यान रखना है अगर इधर से माइनस में होगा तो इधर से लेंगे आप एक महीना पूरा लेंगे और ए इसी तरह से मैं आपको एक और करके लिखाता हूँ इसी को लेते हैं प्रेजन डेट डोजर बीस चार और तीस की जगए पर हम 20 लेते हैं और यहां पर यही आजाएगा 2006 12 यहां पर ले लेंगे 30 इसको कैसे निकालें 20 में से 30 माइनस हो नहीं सकता तो इधर से लेंगे इधर से पूरा एक महीना लेंगे एक महीने में होंगे 30 दिन तो 20 में 30 एड़ करने पर हो जाएगा 50 तो यहां पर आएगा 50 और यहां पर रचेगा 3 तो 50 में से 30 माइनस करेंगे तो 20 रचेगा और यहा लेंगी तो यहां पर बारा महिने आ जाएगे तो बारा महिने तेन एड करेंगे तो 15 होजा जाएगी तो यह तो अगर यह वारे डेट आप बर्थ लेते हैं तो मेरी एज होगी तेरा साल तीन महिने और बीस दिन तो इसी तरह से आप किसी की भी एज कैल्कुलेट कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीज